हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो दोस्तों, सीबीएसई की डेट शीट आ गई है। अब जब सीबीएसई की डेट शीट आ गई है तो दो चीजें हैं सर, अब किस तरीके से इसके लिए रिवाइज करें टेंथ बोर्ड के लिए, और टेंथ बोर्ड के रिवीजन के साथ साथ हम सर कैसे, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम सर कैसे JEE नीट की प्रिपरेशन को हैंडल कर सकते हैं। आप में से काफी सारे स्टूडेंट्स मेरे साथ IOQM में जुड़े हुए हैं, कुछ बच्चे JEE के अंदर भी जुड़े हुए हैं, नीट के अंदर जुड़े हुए हैं, तो सब लोग फाउंडेशन कर रहे थे। तो सबसे पहले आप लोग को मैं डेट शीट बता देता हूं, ठीक है। डेट शीट जो अपने लिए रियलिस्टिक जो है ना, वो मैं आपको बताता हूं। 27 फरवरी को अपना इंग्लिश का पेपर है, राइट। फिर 27 फरवरी के बाद आप लोगों का साइंस का पेपर है 4 मार्च को, ठीक है, सफिशिएंट गैप है, करेक्ट। और फिर उसके बाद संस्कृत बहुत सारे बच्चों का होता है, 11 मार्च संस्कृत है, ठीक है। फिर कंप्यूटर्स भी होता है कुछ बच्चों का, 13 मार्च, खुश हो जाएंगे कुछ बच्चे, पहली बार कंप्यूटर को इज्जत दी है मैंने, वरना मैं कंप्यूटर को तो लिखता ही नहीं था कभी। 15 मार्च को सोशल साइंस, ठीक है। फिर 17 मार्च को हिंदी, हिंदी में एसेंशियली आपको एक ही दिन का गैप मिलेगा। और फिर the dare devil 21 March mathematics का पेपर है। तो सभी लोगों के जो बोर्ड एग्जामिनेशन है वो 21 तारीख को खत्म हो रहे हैं, ठीक है। सभी बच्चों के जो बोर्ड एग्जामिनेशन है वो 21 तारीख को खत्म हो रहे हैं। अब आप लोग ये चीज देखिए कि जिन जो सबसे ड्रेडेड सब्जेक्ट्स हैं वो है साइंस, सोशल साइंस और मैथ्स। भाई हिंदी इंग्लिश भी है मैं मानता हूं, बट हिंदी इंग्लिश यूजुअली बच्चों का कमांड होता है जो बच्चे स्कूल जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप बच्चे देखिए Early Start कर रहे थे मेरे साथ या IOQM की प्रिपरेशन कर रहे थे, तो आपका स्कूल थोड़ा बहुत तो सॉर्टेड होगा ही सही। आप लोग को जो प्रिपरेशन है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक करनी है, ठीक है। IOQM की जो मैं क्लासेस है वो दोस्तों 20 जनवरी तक लूंगा, इसके बाद नहीं लूंगा। 20 जनवरी तक भी शायद मुश्किल ही लूं, 15 जनवरी तक ही लूंगा। उसके बाद आप लोग होमवर्क कर सकते हैं, जो भी मैंने चीजें पढ़ाई है वो रिवाइज कर सकते हैं, और जो पहला चैप्टर है बेसिक्स ऑफ अलजेब्रा उसको आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। अब रही इसकी बात, यहां पे दोस्तों एक बहुत ही अमेजिंग सरप्राइज तो नहीं, मतलब ये चीज एक्सपेक्टेड थी, जनरली हर चीज एक्सपेक्टेड होती है हम लोगों से कि यार देखो सर एग्जाम है तो आप रिवीजन कोर्स भी लेके आओगे। तो इन सभी एग्जामिने इन सभी एग्जामिनेशन के लिए सीबीएसई का एक क्रैश कोर्स आएगा जो बेसिकली स्टार्ट होगा आफ्टर थर्टी फर्स्ट जनवरी, थर्टी फर्स्ट जनवरी, आफ्टर थर्टी फर्स्ट जनवरी दोस्तों ये कोर्स आप लोगों का स्टार्ट होगा। इस कोर्स के अंदर हम लोग आपको कुछ शीट्स देंगे जिसको बोलते हैं SEP sheets, school exam preparatory sheets, ठीक है। ये चीजें आप लोग को मिलेगी। इस सबकी इंफॉर्मेशन आप लोग को T dot M E slash P J sir forty two पर मिल जाएगी। बहुत ही जल्दी हम लोग ये सेप शीट्स रोल आउट करेंगे और इन सेप शीट्स के अंदर आप लोगों को पूरा जो बोर्ड का कवरेज है वो मिल जाएगा, ठीक है। ये टेंथ बोर्ड की पूरी की पूरी प्लानिंग है जो हम आप लोगों को देने वाले हैं। आप लोगों को जो चीज ध्यान रखनी है स्पेसिफिकली वो ये है कि आप इसके बाद ना ही पढ़े तो ज्यादा बढ़िया है JEE के लिए, ताकि आपके माता-पिता का आपसे विश्वास ना उठ जाए। अपने माता-पिता को टेंथ बोर्ड में अच्छी परसेंटेज दीजिए दोस्तों, आपसे ज्यादा उनको इसकी रिक्वायरमेंट होती है। और काफी सारे स्टूडेंट 95% के लिए एम कर रहे हैं, है ना, उन सभी बच्चों को ऑल द बेस्ट। जो बच्चे देखो 70% भी लाएंगे ना, उन लोगों को भी टेंशन नहीं है। मैं आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों, मेरा दोस्त है 68.6% लाया था टेंथ बोर्ड में और फिर 143 रैंक लाया था JEE में। तो JEE की रैंक और टेंथ बोर्ड की परसेंटेज हाईली अनरिलेटेड होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि अनरिलेटेड ही रखना है, मतलब तुम जानबूझ के 68% लाओगे ताकि 143 रैंक आ सके, ये भी श्योरिटी नहीं होती, ठीक है ना। तो मैं बस आप लोग को ये चीज बता रहा हूं, अपनी फुल मेहनत कीजिए, जो भी आप लोगों का best examination, best output possible है वो दीजिए और आपको हम सपोर्ट करें, पूरा का पूरा सपोर्ट मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा, क्लासेस मिलेंगी, ये सब चीजों की आप लोगों को गारंटी है, ठीक है। अगर आप लोग दोस्तों Unacademy से अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये बहुत ही अमेजिंग ऑफर चल रहा है जिसमें 23% ऑफ मिल रहा है। ये ईयर एंड ऑफर है, ईयर एंड ऑफर है। तो अगर आप Unacademy के साथ ऑनलाइन हो या ऑफलाइन अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन के अंदर आप लोगों को CBSE के सब्सक्रिप्शंस भी मिल सकते हैं साथ के साथ साथ। तो पीजे लाइव कोड यूज करके आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, पीजे लाइव कोड यूज करके आप लोगों को सब्सक्राइब करना है, करेक्ट। सो आई होप आप लोगों को सारी की सारी क्लैरिटी मिल गई है कि किस तरह से आप टेंथ बोर्ड के लिए प्रिपेयर करेंगे। जल्दी से प्रिपेयर कीजिए। Keep liking, keep sharing, keep subscribing and keep coming on plus platform using my code PJ live.